जी हाँ, स्वागत है आप सभी लोगों का आपकी इस चैनल JK EXAMS में। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हमने एक इनिशिएटिव लिया है कि हम पढ़ाएंगे ASSISTANT REGISTRAR के पोस्ट्स के लिए। तो आप सभी लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि हमने economics जो कि आपका करंट अफेयर्स के रिलेटेड पोर्शन आता है, उसमें आपको खाली करंट अफेयर्स के रिलेटेड पढ़ना था, तो मैंने आपको बेसिक्स बता दिया है आठ नौ लेक्चर्स में, और हमने डेमोग्राफी का भी वीडियो उस पर अपलोड कर दिया है, वो आप जाके देख सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी। तो बेसिकली जो economics वाला पोर्शन था उसमें ने, उसमें से हमने बेसिक्स आपको क्लियर करवा दिया। अब हम यहाँ से जो पोर्शन करवाने जा रहे हैं वो टोटली आपका current affairs based portion portion रहेगा economics के पोर्शन के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर जो स्टैटिक पोर्शन रहने वाला है, स्टैटिक पोर्शन जो है वो है यहाँ पर ज्योग्राफी का कंसेप्ट है। तो इन्होंने ज्योग्राफी कैसे बताई है कि geography of India with special focus on Jammu and Kashmir, मतलब आपको ज्योग्राफी जो पढ़नी है वो स्पेशल फोकस जम्मू कश्मीर के रिलेटेड पढ़नी है और इंडिया का भी उसमें इन्फ्लुएंस रहेगा। तो पूरी तरीके से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको ये जो ज्योग्राफी पढ़नी है इसमें कौन कौन से टॉपिक्स इन्होंने इन डिटेल लिखे हैं। तो सिलेबस अगर देखा जाए तो इंपॉर्टेंस ऑफ ज्योग्राफी पहला टॉपिक है, जनरल ज्योग्राफी, फिजिकल ज्योग्राफी, और यहाँ पर क्लाइमेट, सॉइल और वेजिटेशन है। इकोनॉमिक ज्योग्राफी भी इसमें कंसेप्ट है, लेकिन हम आपको इसमें एक टैक्टिकल वे से पढ़ाएंगे। टैक्टिकल वे किस तरीके से, जिससे आपको आपने मतलब सिक्स्थ सेवन्थ से डेवलप किया हुआ होगा नॉलेज, सिक्स्थ सेवन्थ स्टैंडर्ड से, I mean to say that NCERT based knowledge से है हम स्टार्ट करेंगे, बेसिक से स्टार्ट करेंगे तो आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा देंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पर ये जो क्लाइमेट है ना, CLIMATELOGY पढ़ाएंगे, लेकिन इसमें से कॉन्सेप्ट सब कॉन्सेप्ट्स आते हैं, वो सारे कॉन्सेप्ट्स देखो किस तरीके से आपको ये पढ़ना है। CLIMATELOGY में आपको सबसे पहले पढ़ना है कि atmosphere, जब ही आपको atmosphere का कंसेप्ट क्लियर होगा, कंपोजिशन वगैरह, तब जाके आपको क्लाइमेट के रिलेटेड कोई भी कंसेप्चुअल क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। इसके अलावा इंसुलेशन का कंसेप्ट आपको पढ़ना है, टेम्परेचर का कंसेप्ट आपको पढ़ना है, तब जाके क्लाइमेटिक चेंजेस और डिफरेंट जो एस्पेक्ट्स होते हैं वो समझ में आ जाते हैं। आपको एटमॉस्फेरिक प्रेशर पढ़ना है, आपको प्रेशर बेल्ट पढ़ना है और विंड सर्कुलेशन भी इसमें आपको कवर करनी पड़ेगी। आपको ह्यूमिडिटी का कंसेप्ट सीखना है, आपको क्लाउड्स और प्रेसिपिटेशन का भी इसमें सीखना है, आपको एयर मासेस के बारे में पढ़ना है, फ्रंट्स क्या होते हैं, साइक्लोन्स क्या होते हैं, एंटी साइक्लोन्स क्या होते हैं, ये सारे कंसेप्ट आपको CLIMATELOGY में आते हैं। अगर देखो ये छोटे लेवल का एग्जाम नहीं है, इसमें अगर आप क्वालिफाई करते हो तो you have to be strong at your basics, क्योंकि आपको वो क्वेश्चन अब नहीं पूछे जाएंगे जो कि आप ट्रेडिशनल एग्जाम्स में देखते हो कि which one of the following is ये, which one of the following is वो, ऐसा क्वेश्चन आप मतलब रियरली आप एग्जाम में देख सकते हो। सो फॉर that reason हम बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, CLIMATELOGY से हम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि इसका कंसेप्ट हमें, ये atmosphere का कंसेप्ट हमें सिक्स सेवन्थ से होता है, उसी को बेसिक मानते हुए मैं आगे बढ़ने की कोशिश करूँगा और आपको पूरी तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा। Let's begin. तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जो भी नेक्स्ट आने वाले वीडियोस होंगे तो वो चीज़ें आपको आ, आराम से नोटिफिकेशन मिलते रहे और आप आराम से फ़ायदा उठा सके। तो यहाँ पर सबसे पहली बात जो हमें डिस्कस करनी है, तो बेसिक थ्री पिलर्स, जब हम atmosphere को पढ़ने जाएंगे ना, तो atmosphere में हमें बेसिक थ्री पिलर्स को सीखना है। मतलब पूरी तरीके से CLIMATOLOGY में है तो हमें तीन पिलर्स को पढ़ना है। ये याद रखना हमेशा कि तीन फैक्टर्स हमेशा डिपेंड करते हैं, तीन फैक्टर्स पे हमेशा क्लाइमेट डिपेंड करता है। एक को बोलते हैं टेम्परेचर, दूसरे को बोलते हैं प्रेशर और तीसरे को बोलते हैं ह्यूमिडिटी। ये तीन कॉन्सेप्ट्स ही हमें असल में पढ़ने हैं, तब जाके हमें क्लाइमेट, इंडियन क्लाइमेट वगैरह सारा कुछ कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। तो स्टार्टिंग विद द पहला टेम, मतलब जो ये तीन पिलर्स आपको मैंने बताया, तो इन तीन पिलर्स को समझने के लिए ही हमें बेसिकली atmosphere पढ़ना है। तो atmosphere की कंपोजिशन और स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, मतलब पूरी तरीके से हर कोई चीज़ आपको मैं क्लियर कर दूंगा, पूरी तरीके से हर कोई चीज़ समझाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर सबसे पहले अगर atmosphere की बात करेंगे तो ये क्या है, thick gases envelope surrounding the earth surface from all sides, ये सभी को पता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन बन सकता है कि atmosphere कौन सा चीज़ है जो atmosphere को अर्थ सरफेस से जोड़े रखता है, वो है gravitational force. Gravitational force is the ultimate force which attaches atmosphere to the earth surface. ये छोटा सा क्वेश्चन एक बन सकता है, तो ये आपको याद होना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पर अगर देखेंगे तो फिजिकल मिक्सचर ऑफ गैसेस, इसमें एटमॉस्फेरिक गैसेस होते हैं, इसमें वाटर वेपर्स होते हैं और सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर भी कह सकते हैं, एस पी एम, यानी कि सस्पेंडेड पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल्स वगैरह जैसे चीज़ें भी atmosphere में पाई जाती है। अब इंपॉर्टेंस क्या है atmosphere की, तो necessary gas for sustaining life on earth, ठीक है, वो atmosphere की वजह से ही हम मतलब जिंदा है लाइफ में। ओ टू का नाम ही आप तो आपने सुना होगा, ऑक्सीजन हम पीते हैं, वो बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आपने देखा होगा as per as the current affairs are concern during the second wave of corona virus, तो ओ टू की शॉर्टेज कितनी हुई थी, किस तरीके से मतलब लोग मर रहे थे, दैट वाज द मास, मतलब ये जो मास डेथ्स हो रही थी पूरी कंट्री में, तो that was only because of the oxygen. तो आपको वहाँ पर ऑक्सीजन की अहमियत पता चल गई होगी। इसी प्रकार से प्लांट लाइफ जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड पर ज़िंदा रहती है और ये एक पूरा साइकिल चलता है, एयर साइकिल चलता है, हम छोड़ते हैं वो पीते हैं, वो छोड़ते हैं हम पीते हैं। तो इस तरीके से मतलब ये सारी गैसें असल में तो atmosphere में है, ये atmosphere ही है। तो atmosphere क्या करता है, लाइफ को सस्टेन में करने में मदद करता है। और ये दूसरा ये, मतलब इसका इंपॉर्टेंस जो है ये प्रिवेंट करता है किन से, ultraviolet radiations reaching the earth surface. आपको लग रहा होगा कि सर अभी आसान पढ़ रहा है, पढ़ा रहा है, लेकिन आप थोड़ी देर में देखोगे कि you will learn some big things, आपको बहुत सारी बड़ी चीज़ें भी पता चलेगी, लेकिन आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है यहाँ पर। अब अगर बात करेंगे तो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से तो atmosphere बचाता है। अब हाइट ऑफ atmosphere अगर देखेंगे तो मतलब बेसिकली सी लेवल से सोलह सौ सोलह से लेकर उनतीस किलोमीटर तक, ठीक है, सोलह से लेकर उनतीस हज़ार के किलोमीटर, मतलब ये जो किलोमीटर ये वाला है तो ये नहीं है, मतलब आई मीन टू से इस तरीके से।
इसको कंसिडर किया जा सकता है। मेन सी लेवल से, मेन सी लेवल मतलब सत्ता समंदर से लेकर 16 से लेकर 29 किलोमीटर तक हम अपना atmosphere कंसिडर कर सकते हैं। और मतलब ये हम 16 से लेकर 29 तक ही क्यों करते हैं, क्योंकि 97% of the effective atmosphere is up to 29 kilometres only, ठीक है। तो हमारे atmosphere में इफेक्टिव atmosphere एक होता है, दूसरा नॉन इफेक्टिव atmosphere होता है। मतलब इफेक्टिव atmosphere वो atmosphere होता है जो डेंसली, मतलब अभी जब हम स्ट्रक्चर पढ़ेंगे ना तो आपको ये सारी चीज़ें अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। तो 97% of the effective atmosphere is up to 29 kilometres only, तो ये बात आपको याद होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको दूसरी चीज़ है अबो इट डेंसिटी डिक्रीजेज, मतलब उनतीस किलोमीटर के ऊपर अगर हम देखेंगे, मान लो ये अर्थ है, ये, ये वाला अर्थ है, ठीक है, अर्थ के आगे हम जब जाएंगे तो आप मान लो अर्थ के ऊपर हम मतलब देखेंगे तो 29 किलोमीटर्स तक, up to the distance of 29 kilometres all over the earth, यहाँ से भी अगर आप देखोगे, यहाँ से देख सकते हो, यहाँ से देख सकते हो, तो ये 29 किलोमीटर्स तक आप देख सकते हो कि इफेक्टिव atmosphere रहता है। अबाउट 29 किलोमीटर्स आपको क्या देखने को मिलेगा, अबाउट ट्वेंटी, 29 किलोमीटर्स के बाद आपको क्या देखने को मिलेगा कि डेंसिटी जो एयर पार्टिकल्स की है, कितने मिकदार में हवा है, वो कम होता दिखाई दे देगा आपको। तो ये बात यहाँ पर कहने की आ, मतलब है। तो यहाँ पर अगर पूरी तरीके से मतलब देखेंगे कि कंपोजिशन अब atmosphere की क्या रहती है, नाइट्रोजन है जो 78.08% है, तो आप 78% कंसिडर कर सकते हो, लेकिन आपको असल में पता होनी चाहिए कि 78.08% है। कभी-कभी एग्जामिनर ऐसा कंपोजिशन पूछ लेता है, पूरी तरीके से एग्जैक्टली हमें फिगर पता होनी चाहिए। So for that reason don't take lightly any anything. तो ऑक्सीजन 20.95 हम 21 के हिसाब से भी ले सकते हैं इसको, इसको 78 और इसको 21% के हिसाब से भी लेते हैं। नाउ अगर देखेंगे तो अर्गन की जो ये है वो है न, मतलब 0.93% यानी कि 1% के करीब हम इसको ले सकते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जो है 0.38% है, 0.038% है, और हाइड्रोजन जो है वो है 0.005% और नियॉन की जो है वो है 0.0018%, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब अगर देखा जाए तो अब नाइट्रोजन को हम डिस्कस कर लेंगे, नाइट्रोजन किन किन कामों में हमें ज़रूरत आता है, तो किस तरीके से इसकी कंपोजिशन जो है ये है स्लाइटली न्यूट्रल, ठीक है। पहली बात मैंने क्या कहा, ये है स्लाइटली न्यूट्रल। दूसरा क्या मैंने कहा, abundant, most abundant gas in the earth's atmosphere कौन है, यह है नाइट्रोजन, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में यही है। और यह तीसरा प्रॉपर्टी जो इसका है ये लीस्ट रिएक्टिव है। क्या है बेटा, लीस्ट रिएक्टिव, ठीक। तीन चीज़ें मैंने इसके बारे में बताया, स्लाइटली न्यूट्रल, दूसरा अबेंडेंट, तीसरा क्या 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 बताया मैंने, लीस्ट रिएक्टिव गैस है। तो इसके बाद अगर देखेंगे तो मोर लाइकली न्यूट्रल सब्सटेंस ये atmosphere में है। और इसके बाद अगर हम देखेंगे तो ऑक्सीजन को अगर हम कंसिडर करेंगे तो ऑक्सीजन केमिकली रिएक्टिव बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ऑक्सीडेशन के टाइम पे हमें मतलब ऑक्सीडेशन जो होती है, ऑक्सीडेशन रिडक्शन, तो मतलब किसी भी चीज़ के साथ जब ऑक्सीजन ऐड होता है तो उस वक्त ऑक्सीडेशन होती है और मतलब आ, जब हाइड्रोजन ऐड होता है तो उस वक्त रिडक्शन होती है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। बेसिकली ये साइंस का कंसेप्ट है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन जो है ये कंबस्चन में, यानी कि मतलब जहाँ पर कुछ जलाना होगा न, ये था मतलब जहाँ पर कुछ जलाना होगा वहाँ पर ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। आपने छोटे छोटे क्लासेस में, आपने सिक्स सेवन्थ में ये चीज़ तो देखा ही होगा कि मतलब आपने पढ़ा, एक्टिविटी होती है एनसीईआरटी में। एक्टिविटी क्या होती है कि आप एक कैंडल लाओ, कैंडल जब आपने लाया उसको जलाया, कैंडल कैंडल लाया, कैंडल जब आपने लाया उसको जलाया, ठीक है। कैंडल जलाने के बाद आप क्या करो, उसके ऊपर एक बर्तन लाओ इस तरीके से, वो रखो उस पर, कुछ देर के बाद वो कैंडल बुझ जाता है, क्योंकि उसमें जो ऑक्सीजन होता है प्रेजेंट वो पहले कंबस्ट होता है, ठीक है। वो कम कंबस्ट जब हो जाता है उसके बाद गैसेस नहीं बचते हैं, ऑक्सीजन नहीं बचता है, और वो जो कैंडल होता है वो ऑटोमेटिकली बर्न होना बंद हो जाता है। तो इसलिए हम कहते हैं कि कंबस्चन में इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। नाउ अगर मूव करेंगे दूसरे गैस की तरफ, वो है अर्गन। अर्गन की अगर बात करेंगे तो ये केमिकली इनर्ट गैस है, ठीक है। इसी तरीके से अगर देखा जाए तो कार्बन डाइऑक्साइड की अगर बात करेंगे तो carbon dioxide is used by green plants, ये तो मैंने आपको पहले भी बताया था, बताया अभी अभी। तो एब्जॉर्ब्स रेडिएशन, मतलब रेडिएशन ही, मतलब ये जो रेडिएटेड हीट होती है ना फ्रॉम द अर्थ सरफेस, इसका कंसेप्ट आपको इंसुलेशन के बाद ही समझ में आ जाएगा। फिलहाल के लिए आपको इतना समझना है कि ये हीट को एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है। तो हीट को जब एब्जॉर्ब करता है तो इसको क्या दूसरा नाम क्या दिया गया है, क्योंकि ये हीट को एब्जॉर्ब करता है और इसको क्या कहते हैं, ग्रीन हाउस गैस, क्योंकि इसकी वजह से अर्थ पर टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है और उस वजह से इसको ग्रीन हाउस गैस भी कहा जाता है। तो increases temperature on earth surface, ये मैंने आपको पहले ही बताया कि increase temperature on earth surface and lower and मतलब in the lower earth atmosphere, lower atmosphere में इसकी कंसंट्रेशन थोड़ी सी ज़्यादा होती है। दैट इज़ वाई कि इसका मतलब इसका इसकी वजह से अर्थ पे atmosphere ये टेम्परेचर इंक्रीज होने को दे, देख सकते हो। अब अगर इसकी concentration of carbon dioxide in atmosphere is gradually increasing, तो क्यों इंक्रीज हो रही है, इसके दो तीन कारण कारण है। ड्यू टू डिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन ज़्यादा हो रही है तो उससे कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन ये कार्बन डाइऑक्साइड इंक्रीज हो रही है। और इसके अलावा जो हम कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैसेस को बर्न करते हैं वहाँ से भी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है, और that very thing also increases the concentration of carbon dioxide in the earth's atmosphere. Now moving to the another aspect, that is मतलब ये यहाँ पर वाटर वेपर्स का के कंसेप्ट पे चलते हैं। अब वाटर वेपर्स की अगर बात करेंगे तो वाटर वेपर्स क्या होते हैं, इन पर पूरी तरीके से जानने की कोशिश करते हैं, वाटर वेपर्स को समझने की कोशिश करते हैं अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर अगर बात करेंगे तो वाटर वेपर्स, वाटर वेपर्स जो होते हैं, water vapours come combine various ये जो वाटर वेपर्स होते हैं ना, इनकी कंपोजिशन जो होती है, सॉरी मैंने कंबाइन बताया था, यहाँ पर कंपोजिशन है। वाटर वेपर्स जो है उनकी कंपोजिशन होती जो होती है वो ड्रास्टिकली वेरी करती है एक रीजन से दूसरे रीजन तक। मतलब अगर आप यहाँ पर देखोगे कश्मीर में, यहाँ पर ह्यूमिडिटी थोड़ी सी ज़्यादा होती है, जम्मू में सबसे ज़्यादा ह्यूमिडिटी है, और टेम्परेचर का इफेक्ट भी, क्लाइमेट का इफेक्ट जो बाद में पढ़ने जा रहे हैं वो भी अकॉर्डिंगली चेंज होता जा रहा है। अगर मतलब आप देखो, छोटी सी एग्जाम्पल मैं बता दूंगा, अगर जम्मू कश्मीर में फिफ्टी डिग्री का टेम्परेचर देखोगे आप तो यहाँ पर कोई मतलब ज़िंदा ही नहीं रहेगा। यहाँ पर पूरी तरीके से मतलब बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक होगा अगर यहाँ पर फिफ्टी डिग्री टेम्परेचर होगा। इसी प्रकार से अगर आप देखोगे तो जम्मू में कभी कभी फिफ्टी टेम्परेचर टच कर लेता है और वहाँ पर लोग फिर भी सर्वाइव कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर thirty thirty seven point six almost जो है ultimate highest temperature recorded ever, तो ये जम्मू कश्मीर का है। अगर यहाँ पर टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता तो आप देख सकते हो कि इसके पीछे वाटर वेपर्स का ही कारण है और जो ह्यूमिडिटी का कंसेप्ट है वो वाटर वेपर्स पे ही डिपेंड करता है। अब अगर यहाँ पर दूसरा देखेंगे तो water vapour concentration decreases with increase in distance from the equator. मतलब दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर आपको बता दूंगा कि अगर हमारी अर्थ ये है, अर्थ की इक्वेटर ये है, अगर हम अर्थ से दूर जाते हैं, मतलब अर्थ से हम इस तरफ जा रहे हैं या अर्थ से इस तरफ आ रहे हैं या अर्थ से इस तरफ जा रहे हैं या अर्थ से इस तरफ जा रहे हैं, किसी भी डायरेक्शन में अगर हम अर्थ से मूव कर रहे हैं तो उस वक्त जो हमारी आ, मतलब कंसंट्रेशन जो होगी ना इसकी वाटर वेपर्स की, वो डिक्रीज़ हो रही है। मतलब अर्थ के इक्वेटर पर सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन है। Water vapour concentration decreases with the increase in distance from the equator. आप जितना इक्वेटर से दूर जाओगे तो कंसंट्रेशन वाटर वेपर्स की उतनी कम होती जाएगी। अब यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर concentration decreases with increase in altitude. मतलब अगर हम अर्थ यहाँ पर है, अर्थ का atmosphere यहाँ पर है, अगर हम ऊपर की तरह जा रहे हैं, इस तरीके से ऊपर की तरह जा रहे हैं, यहाँ से भी ऊपर देख रहे हैं, यहाँ से भी ऊपर देख रहे हैं, अभी तो हम अर्थ के ऊपर देख रहे थे, अब अर्थ के मतलब सरफेस के ऊपर मतलब बात हो रही है, यानी कि atmosphere अल्टीट्यूड की बात हो रही है, हाइट की बात हो रही है, तो अब कंसंट्रेशन मतलब डिक्रीज़ हो रही है जब हम आ, मतलब अल्टीट्यूड की तरफ मूव कर रहे हैं, मतलब जितनी ज़्यादा हाइट होगी उतना ज़्यादा वाटर वेपर्स का कंसंट्रेशन डिक्रीज़ हो रहा है। तो यहाँ पर एक और चीज़ जो आपको समझने की ज़रूरत है वो ये है कि more than ninety percent found at the height of up to five kilometre. जो अर्थ का atmosphere है ना, यहाँ तक मान लो अगर ट्वेंटी नाइन किलोमीटर तक अभी हमने लिमिट माना तो वहाँ तक, वहाँ पर जो फाइव किलोमीटर्स तक की डिस्टेंस है वहाँ पर नाइन्टी फाइव परसेंट वाटर वेपर्स पाए जाते हैं। उसके बाद अराउंड अगर यहाँ पर बात करेंगे around fifty percent is found at the two kilometre. इसमें से भी अगर हम देखेंगे कि जो मैंने मतलब ये बात की, ये फाइव किलोमीटर्स की बात की, अगर हम टू किलोमीटर्स तक ही देखेंगे तो टू किलोमीटर्स तक फिफ्टी परसेंट और बाकी तीन किलोमीटर जो है वहाँ पर फोर्टी परसेंट है, और यही हो गया ना नाइन्टी परसेंट पाँच किलोमीटर तक। उसके बाद अगर देखेंगे तो खाली टेन परसेंट बचता है वाटर वेपर्स की कंसंट्रेशन अगर हम अर्थ के atmosphere को देखेंगे। अब रोल ऑफ वाटर वेपर्स क्या रहता है हमारे atmosphere में, वो सीखने की कोशिश करते हैं।
वाटर वेपर्स क्या करते हैं, water vapours several forms of मतलब इसके थ्रू मतलब सेवरल फॉर्म्स ऑफ कंडेंसेशन हो जाती है, क्लाउड्स बनाते हैं, फॉग होती है, ड्यू होती है, रेन फ्रोस्ट होती है, hail storms, ice and snow वगैरह। ये सारे जो फिनोमिनाज होते हैं it is only because of the presence of the water vapour and उनकी कंडेंसेशन की प्रोसेस से ही ये सारी चीज़ें बनते हैं। अब अगर दूसरा रोल इनका देखेंगे, water vapour almost transparent from for short wave solar radiation और less transparent from long wave terrestrial solar radiation. इस बात को मैं समझा दूंगा। ये यहाँ पर आप मान लीजिए ये अर्थ है, ठीक है, जब ये अर्थ है तो ये यहाँ पर सन है, ठीक है। अब यही चीज़ मैं आपको दिखा दूंगा, यहाँ से क्या आ रही है, सोलर रेडिएशंस आ रही है, ठीक है बेटा। सोलर रेडिएशंस जब यहाँ से आ रही है, ये सोलर रेडिएशंस आ रही है इधर से सन से, किस पे, अर्थ पे। और ये जो इनकमिंग रेडिएशंस होती है फ्रॉम टू सन टू ये, ये इनको हम कहते हैं शॉर्ट वेव सोलर रेडिएशंस। क्या कहते हैं, शॉर्ट वेव सोलर रेडिएशंस। अब इसी प्रकार से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमारी अर्थ से वापस हीट जाती है टुवर्ड्स द atmosphere. तो इस तरीके से गया, इस तरीके से, इस तरीके से चारों तरफ ये रेडिएट करती है हीट। जब इसने एब्जॉर्ब किया फिर उसके बाद रेडिएट करती है, ठीक है। तो इसके बाद जब ये रेडिएट करती है, जो भी है हीट रेडिएट करती है, उस रेडिएशन को हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं लॉन्ग वेव, क्या कहते हैं, लॉन्ग वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन। समझ में आ गई? दो चीज़ें आप यहाँ पर याद रख लीजिए। इनकमिंग जो होती है वो क्या होती है, शॉर्ट वेव सोलर रेडिएशन, और जो आउटगोइंग होती है फ्रॉम अर्थ सरफेस उनको क्या कहते हैं, long wave terrestrial radiation. I hope कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। Now moving to the it helps in heating earth surface. तो मतलब वाटर वेपर्स क्या होते हैं, यहाँ पर यही बात मैं कर रहा था। ये जो वाटर वेपर्स होते हैं वो होते हैं ऑलमोस्ट ट्रांसपेरेंट, ये याद रखना यहाँ पर ये बात। ये जो वाटर वेपर्स होते हैं, मान लो ये हमारा ये हमारा अर्थ, ये हमारा अर्थ का सरफेस है और ये हमारा सन है। अब यहाँ से जो रेडिएशंस आ रही है उनके लिए जो वाटर वेपर्स होते हैं ना, मान लो ये ये वाटर वेपर है यहाँ पर, या ये वाटर वेपर है यहाँ पर, उनके लिए तो रेड मतलब ट्रांसपेरेंट है, ये तो लॉन्ग वे तो इसके, ये शॉर्ट वे तो इसमें से पास हो रही है। लेकिन अगर हम यही चीज़ देखेंगे कि अब यहाँ से अर्थ सरफेस से शॉर्ट वेव निकल रही है, लेकिन उनके लिए लेस ट्रांसपेरेंट होता है, उनके लिए मतलब पूरी तरीके से वो पास नहीं होती है। तो उस वक्त क्या होता है कि अर्थ मतलब ये लेस ट्रांसपेरेंट जब होती है तो ये अर्थ के सरफेस को हीट होते हैं, मतलब हीट कर देते हैं, ठीक है। तो it helps in heating earth surface, ये बात आपको समझ में आ गई किस तरीके से, क्योंकि लॉन्ग वेव ट्रांसपेरेंट होता है, शॉर्ट वेव जो होती है वो लेस ट्रांसपेरेंट होता है। अब अगर बात करेंगे वाटर वेपर्स की बात करेंगे तो पूरी तरीके से इसका थोड़ा वीडियो लंबा होगा तो नेक्स्ट वीडियो में यही से स्टार्ट कर लूँगा। वाटर वेपर्स, ये जो लेटेंट हीट का कंसेप्ट है जिसको हम हिडन हीट के की भी कहते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। Thank you for watching this video.